नमस्कार दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान से संबंधित आपके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस और उनके आंसर्स ऑब्जेक्टिव रूप में, यानी कि इन्हें हम लोग Madhya Pradesh MP GK mock test कह सकते हैं। तो अभी तक हम लोग आपके तेरह टेस्ट ख़त्म कर चुके थे, ये आपका चौदहवां टेस्ट है। कौन सा? चौदहवां। तो याद रखिए, अगर आपने मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान को पहले डिटेल के साथ यानी कि विस्तार में नहीं पढ़ा है तो उसे पढ़ लें, तभी मॉक टेस्ट लगाएं तो आपको बेहतर फ़ायदा होगा और आप अपनी क्षमता भी जान सकेंगे कि आप किस लेवल में पहुँचे हैं तैयारी की। तो हमारी तरफ से भी आपको कवर किया गया है मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान कंप्लीट। तो आपकी सत्रह घंटे के करीब एक क्लास है, एक ही लेक्चर है, उसमें आपका पूरा मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान कवर किया गया है MPPSC लेवल का। तो ये आपको सत्रह घंटे का लेक्चर सुपर फास्ट रिवीजन के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची है उसी में डला हुआ है, वहाँ जाकर आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए चौदहवें टेस्ट का हम लोग पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्या है पहला क्वेश्चन हमारा? कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान के बारे में निम्न कथनों पर विचार करें। जो आपका कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है, इसके बारे में नीचे जो कथन दिए गए हैं इनमें हमें सही कथन देखना है। एक उद्यान में हवाई पट्टी है, इस उद्यान में क्या है? हवाई पट्टी है, सही है। राज्य का एकमात्र उद्यान है जहां बारह सिंगों का सिंगा पाया जाता है, सही है। अठा उन्नीस सौ पचपन में स्थापित मंडला जिले में राज्य का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, बिल्कुल सही है। इस उद्यान को हालो व बंजर घाटी है, इस उद्यान में आपकी हालो व बंजर घाटी है। इसमें क्या पूछा है? निम्न कथनों में से कौन सा कथन असत्य नहीं है, यानी कि सभी आपके सत्य हैं, कोई असत्य नहीं है, डी ऑप्शन होगा। पता है इस तरह के क्वेश्चंस आपके सिविल सर्विस के प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं। अब तो UPPSC में भी इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाने लगे हैं आपके, तो आप लोगों इस तरह से भी ढल जाएं, पता नहीं कब MPPSC भी इस तरह से क्वेश्चंस पूछे पूछने लगे। तो क्वेश्चन नंबर एक में क्या होगा? चारों कथन आपके सही होंगे, यानी कि डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है हमारा दूसरा, संजय राष्ट्रीय उद्यान जिसे केंद्र सरकार ने 2008 में टाइगर रिजर्व घोषित किया था, यह मध्य प्रदेश के सीधी जिले में अवस्थित है। छत्तीसगढ़ के कौन से जिले में आता है? मध्य प्रदेश के सीधे जिले में है।
और यह छत्तीसगढ़ के कौन से ज़िले में आता है? तो याद रखना कोरिया। ये दक्षिण उत्तर कोरिया नहीं है, ये छत्तीसगढ़ का कोरिया जिला है, याद रखना, ठीक है। नौ, अगला क्वेश्चन है हमारा तीन, इनमें से कौन से क्षेत्र जैवमंडलीय आरक्षित क्षेत्र में आते हैं? पचमढ़ी आपका आता है, अमरकंटक, अचानक मार भी आता है, अचानक मार। तो इसमें क्या होगा आपका? बी, एक और दो कथन सही है। क्वेश्चन है हमारा चार, निम्न में से कौन सम्मिलित नहीं है? जो नीचे दिए गए हैं ऑप्शन, इनमें से सही सम्मिलित नहीं है। रेप्टाइल पार्क आपका पन्ना में है, पहला सर्प उद्यान भोपाल में है, जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान रीवा में नहीं है, उद्यानिकी महाविद्यालय ये आपका मंदसौर में है। तो क्वेश्चन नंबर चार में आपका क्या होगा? सी, सी सही सम्मिलित नहीं है। क्वेश्चन है हमारा पाँच, क्या है? डायनासोर जीवाश्म उद्यान कहाँ बनाया जा रहा है? ये आपका धार में। पाँच में आपका ए। छठवां, सुरमैनिया अभ्यारण्य किस जिले में प्रस्तावित है? तो ये आपकी पूर्वी निमाड़ में, यानी कि खंडवे, खंडवा जिले में। पूर्वी निमाड़ किसे कहते हैं? खंडवा जिले को। तो क्वेश्चन छठवें में आपका ए है। सातवां, निम्न में से सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है? तो ये आपका राला मंडल। सात में आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर सात में क्या होगा? सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। आठ, माधव राष्ट्रीय उद्यान से होकर कौन सा हाईवे गुजरता है? माधव राष्ट्रीय उद्यान से होकर आपका एन एच थ्री राष्ट्रीय ये हाईवे गुजरता है। माधव राष्ट्रीय उद्यान से आपका कौन सा हाईवे गुजरता है? एन एच थ्री, ठीक है। आठ में आपका ए। नौ, राज्य के कितने राष्ट्रीय उद्यान प्रोजेक्ट टाइगर योजना में शामिल हैं? तो पहले आपके छः थे, अब सात हो गए, ठीक है।
तो पहले छः थे लेकिन अब सात हो गए। क्वेश्चन है हमारा दस, क्या है? डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहाँ बनाया जा रहा है? ये पहले भी देख चुके हैं क्वेश्चन। ये आपका धार में। कहाँ? धार जिले में। ग्यारह, राज्य के किस अभ्यारण्य को प्रोजेक्ट टाइगर योजना में शामिल किया जा रहा है? रातापानी। ग्यारह में आपका बी। बारह, क्या है बारह? निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल नहीं है? पैंच है, पन्ना है, संजय भी है, लेकिन माधव नहीं है। तो बारह में आपका सी। बारह में क्या होगा आपका? C option. चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। अब इस तरह के आप लोग क्वेश्चन तभी सॉल्व करने की स्थिति में होंगे जब आपने डिटेल में पढ़ा होगा मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान को। सूची एक और सूची दो को सम्मिलित करना है हमें। सूची एक में आपके अभ्यारण्य दिए गए हैं और सूची दो में संबंधित जिला। फैन क्या है आपका? फैन ये मंडला में है, बगदरा सीधी में है, पैंच सिवनी छिंदवाड़ा में है, कैन छतरपुर पन्ना में है। तेरह में आपका ए होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह में क्या होगा आपका? ए ऑप्शन बिल्कुल सही। चौदह, मध्य प्रदेश के उद्यानों में सर्वाधिक पाए जाने वाला पशु कौन सा है? तो ये आपका चीतल। क्या है? चीतल है। क्वेश्चन नंबर चौदह में आपका बी। फिर आपका पंद्रह, पनपथा अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? पनपथा अभ्यारण्य आपका शहडोल में है। कहाँ है? शहडोल जिले में। क्वेश्चन है हमारा सोलह, क्या है? फॉसिल राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में स्थित है? फॉसिल राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में स्थित है? तो ये आपका डिंडोरी। कहाँ है? डिंडोरी में। ठीक है। क्वेश्चन है हमारा सत्रह, अचानकमार यानी कि अचानक मार को कब जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया? तो ये आपका 2005 में। कब? वर्ष 2005 में।
क्वेश्चन है अठारह, निम्न कथनों में से सत्य कथन को पहचानिए। अब याद रखिए इस तरह के क्वेश्चंस आप लोग कब सॉल्व कर पाए, करने की स्थिति में होंगे, जब को आपको सभी कथनों के बारे में जानकारी होगी, यानी कि विस्तार से आपने मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान को पढ़ा हो। तो निम्न कथनों में से सत्य कथन की पहचान करना है। फॉसिल राष्ट्रीय उद्यान रतलाम जिले में है, गलत है। मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है, ये भी सही है। संजय राष्ट्रीय उद्यान को वर्ष 1988 में घोषित किया गया, ये भी आपका गलत है। इनमें से कोई नहीं, तो इसमें आपका सही होगा बी। क्या होगा? बी सही होगा। क्वेश्चन है हमारा 19, मध्य प्रदेश का प्रथम सर्प उद्यान कहाँ स्थित है? भोपाल में। मध्य प्रदेश राज्य का पहला सर्प उद्यान आपका भोपाल में है। फिर है आपका क्वेश्चन 20, एक अभ्यारण्य जो मुरैना में स्थित है, तो ये आपका चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य। कौन सा? चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य। 21 क्वेश्चन, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान ग्वालियर के महाराजा का शाही आरक्षित शिकार क्षेत्र था? तो ये आपका माधव राष्ट्रीय उद्यान। इसी से आपका एन एच थ्री राष्ट्रीय मार्ग गुजरता है। क्वेश्चन है हमारा 22, सीधी के दो अभ्यारण्य कौन से हैं? नरसिंहगढ़ और घाटी गांव। 22 में आपका, सॉरी 22 में आपके क्या होगा? संजय डूबरी और बगदरा। 22 में बी होगा। 21 में आपका सी था माधव राष्ट्रीय उद्यान, और 22 में आपके सीधी के दो अभ्यारण्य हैं, संजय डूबरी और बगदरा। ठीक है। तेईस, तेईस में क्या है? नौरादेही अभ्यारण्य में इन जिलों को शामिल किया गया है। इसमें आपका सागर, दमोह, नरसिंहपुर और रायसेन। 23 में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्वेश्चन है आपका 24, ओरछा वन्य जीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो याद रखना जब तक आपका निवाड़ी जिला नहीं बना हुआ था तब तक ये टीकमगढ़ में आता था, लेकिन जैसे ही आपका टीकमगढ़ से अलग करके निवाड़ी जिला बनाया गया है तब से ओरछा आपका निवाड़ी ज़िले में आ गया है। यानी कि निवाड़ी ज़िले का गठन, निवाड़ी ज़िले का गठन ओरछा तहसील, पृथ्वीपुर तहसील और आपकी जो निवाड़ी तहसील है इन्हें मिलाकर बनाया गया है आपका निवाड़ी जिला। ठीक है, तो चलिए अगले क्लास में हम लोग पंद्रहवें टेस्ट के बारे में बात करेंगे।